फिर से एक बार इजिप्ट ने कहा है कि इजराइल लगभग तय कर चुका है कि वो इस युद्ध से हटना चाहता है। और इस बात के बाद खुलासे हो गए हैं कि इजराइल के लगभग, इजराइल मान रहा है कि हमारे 700 सैनिक मारे गए हैं, लेकिन सच्चाई है कि कम से कम 1600 उसके सैनिक मारे गए हैं, 2000 से ज्यादा सैनिक उसके अस्पताल में भर्ती हैं। और आप जानकर हैरान हो जाएंगे, मैं किसी देश के सेना का अपमान नहीं करना चाहता हूं, लेकिन कैसे एक तानाशाह जब अपने सेना को इस्तेमाल करता है तो दुनिया का भरोसा हटने लगता है। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं इस समय national dastak. आज कुछ जरूरी बातें हैं, इसलिए आपको लगता होगा कि देर रात हम लोग क्यों बातचीत कर रहे हैं। तो आप जब सोने की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप भारत में हैं या एशिया में हैं, इसी समय दुनिया के एक अहम जो युद्ध है उसको लेकर लगातार बातें चल रही है। सोचिए, फिर से एक बार इजिप्ट ने कहा है कि इजराइल लगभग तय कर चुका है कि वो इस युद्ध से हटना चाहता है। और इस बात के बाद खुलासे हो गए हैं कि इजराइल के लगभग, इजराइल मान रहा है कि हमारे 700 सैनिक मारे गए हैं, लेकिन सच्चाई है कि कम से कम 1600 उसके सैनिक मारे गए हैं, 2000 से ज्यादा सैनिक उसके अस्पताल में भर्ती हैं। और आप जानकर हैरान हो जाएंगे, मैं किसी देश के सेना का अपमान नहीं करना चाहता हूं, लेकिन कैसे एक तानाशाह जब अपने सेना को इस्तेमाल करता है तो दुनिया का भरोसा हटने लगता है। इसी मामले में भारत को सबसे बेहतर मुल्क मानता हूं। भारत के जो सेना है वो सम्मान का प्रतीक है, शौर्य का प्रतीक है, इंसानियत का प्रतीक है। आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरी दुनिया में जब शांति सेना की बात होती है, जब किसी दो देशों में कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है और जब कोई देश अपने इंटरनल युद्धों में घिरा होता है, तो वहां दुनिया भर के शांति सेना की तैनाती होती है, जहां दुनिया भर की मिलिट्री आर्मी के लोग जाते हैं। उसमें भारत का साख सबसे बड़ा है और कहा जाता है कि दुनिया में कहीं भी जब शांति सेना की जरूरत होती है तो इंडियन मिलिट्री की सबसे ज्यादा डिमांड होती है, भारतीय सेना की सबसे ज्यादा डिमांड होती है। ये साख है इंडियन मिलिट्री का। लेकिन सोचिए, आज इजराइल की मिलिट्री पर लोग किस तरह से फब्तियां कस रहे हैं और उसका मजाक उड़ा रहे हैं, क्योंकि एक तानाशाह ने, एक तानाशाह ने किस तरह से उसका दुरुपयोग किया है और इजराइल के आर्मी से लोग भगौड़े साबित हो रहे हैं। तो बात कह रहे हैं इजराइल के तानाशाही की, तो सोचिए बारह बटे बयालीस, मतलब बारह इजरायली छोड़े जा रहे हैं तो बयालीस फिलिस्तीनी छोड़े जा रहे हैं। और फिलिस्तीन का डर ऐसा है कि वो अपने टैंकों को भी नहीं कह रहा है कि हमारा टैंक है। फिलिस्तीन के पास टैंक नहीं था, और आज भी सोचिए, हिजबुल्लाह ने आज जमकर बमबारी की इजराइल पर, और ईरान भी अपने मिसाइल दाग रहा है अभी भी। तो सोचिए कहां इजराइल के वो अपने सेना की लाशों तक को नहीं ले रहा है। जैसे ही गाजा पट्टी से अब इजराइल की बर्बादी की तस्वीरें आ रही है। अब तक आपको भारत की गोदी मीडिया, बीबीसी, सीएनएन जो पश्चिमी मीडिया वो दिखा रहा था कि किस तरह से नेस्तनाबूद कर दिया गया था गजा पट्टी को, ये सही है, मलबे में तब्दील कर दिया गया। लेकिन जब गुरिल्ला युद्ध हुआ, जब जमीन पर युद्ध हुआ, तो हमास, हिजबुल्लाह और ईरान और हूथी ने किस तरह से इजरायली सैनिकों को सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाया है। पिछले 75 सालों में इजराइल को इतना बड़ा नुकसान, इतनी कैजुअलिटी, इतनी हताहत उसके सेना के लोग नहीं हुए थे। 381 में से लगभग 11 उसके टैंक वापस बचे हैं। उसके 320 सैनिक अड्डों को उड़ा दिया गया है। 2000 से ज्यादा सैनिक उसके लगभग मारे गए हैं। लेकिन इजराइल अपनी बदनामी छुपाने के लिए इसको मानने तक के लिए तैयार नहीं है। ये ये स्थिति। और सोचिए अब बेंजामिन नेतन्याहू चारों तरफ से घिर चुका है, खाड़ी देश एकजुट हो गए। आज भी हिजबुल्लाह ने लगभग 200 ड्रोन दागे हैं, 800 मिसाइलें, रॉकेट दागा है ईरान ने इजराइल पर। तो अब इजराइल के साथ कोई खड़ा नहीं है, इजराइल अलग थलग पड़ गया है। और सबसे बड़ी बात है कि social media की वजह से, एक्स की वजह से, ट्विटर की वजह से, फेसबुक की वजह से या यूट्यूब की वजह से पूरी दुनिया को पता चल गया कि 15-15 साल के लोगों को इजराइल गुलाम बनाता था, प्रिजनर बनाता था, जेल में डाल देता था। आप सोचिए किस तरह की तस्वीरें सामने आ रही है, किस तरह की बर्बादी हुई है, उसकी सारी तस्वीरें एक साथ सामने आ रही है। और मैं इसलिए कह रहा हूं ये सबसे तकलीफदेह है, दुखद है, और इस खबर को लेकर पूरी दुनिया में कोहराम मचा हुआ है। और इजराइल इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर, चाहे यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे इंटरनेशनल जस्टिस सिस्टम हो, सब जगह बेनकाब हो चुका है और पूरी दुनिया को पता चल चुका है कि वो इस देश गुनाहगार हैं। लेकिन जो सबसे खास बात है, सोचिए किस तरह से इजराइल बेनकाब हो गया है, इजराइल की मोनोपोली बेनकाब हो गई है, इजराइल के साथ कोई खड़ा नहीं है। वहीं फिलिस्तीनियों के आंख में चमक है। उन्होंने अपने पंद्रह हजार लोग खोए हैं, पूरे फिलिस्तीन को मलबों में तब्दील कर दिया गया, लेकिन उनके आंखों में एक सपना है, आजाद फिलिस्तीन का सपना। अब उनको लगता है कि ये अंतिम लड़ाई है, करो या मरो। एक महिला फिलिस्तीनी जो आजाद हुई है, उन्होंने कहा कि हम मरना पसंद करेंगे लेकिन अब गुलाम नहीं रहेंगे, हम इस आजादी में मुकम्मल लड़ाई लड़ेंगे। और खाड़ी देश 60 देश खड़ा है, दुनिया के 145 देश इजराइल से सवाल पूछ रहे हैं, वो फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। और अब इजराइल को एक एक इंच जमीन लौटानी पड़ेगी। अब फिलिस्तीन की आजादी बहुत दूर नहीं है और अब शायद कभी हिमाकत नहीं करेगा इजराइल फिलिस्तीन पर कब्जा करने का।
पूरी दुनिया की डेमोग्राफी बदल जाएगी। तो सोचिए किस तरह के हालात थे और किस तरह से फिलिस्तीन को पिछले 75 सालों से बंधक बना के रखा गया था, गुलाम बना के रखा गया था, और वो सब कुछ अब खत्म हो रहा है। तो देर ही सही लेकिन अंधेर नहीं था। और एक बात सोचिए, इस युद्ध में जो सामने निकल कर आया, अभी भी अभी भी हमास, हिजबुल्लाह और हूती बिल्कुल आम इजरायलियों पर हमला नहीं कर रहे हैं। वो सिर्फ और सिर्फ सैनिक अड्डों पर हमला कर रहे हैं। 320 से ज्यादा इजराइल के सैनिक अड्डे उड़ाए गए हैं। मतलब तमाम युद्ध के जो नियम और कायदे कानून है उसको फॉलो कर रहा है कौन? हूती फॉलो कर रहा है, हमास फॉलो कर रहा है, हिजबुल्लाह फॉलो कर रहा है, और इजराइल ने बेकसूर लोगों को मारा है। बेंजामिन नेतन्याहू एक तानाशाह है, उस दुनिया को हिटलर की तरह युद्ध में धकेल रहा था। सोचिए, उसने शर्तें लगाई थी कि जब इजराइल फिलिस्तीन के कैदी छोड़े जाएंगे तो वो जश्न नहीं मनाएंगे, गाड़ियों को ढक कर ले जाया जाएगा, मिठाई नहीं बांट सकते हैं। ठीक इसके उलट हो रहा है। आम फिलिस्तीनी, उन्होंने अपने बच्चे खोए हैं, उन्होंने अपना परिवार खोया है, उन्होंने अपना घर खोया है, लेकिन एक फिलिस्तीनी ऐसे स्वागत कर रहा है उन कैदियों का जो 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 जिसको इजराइल को छोड़ना पड़ रहा है, जैसे वो नेशनल प्राइड हो, नेशनल हीरो हैं। तो सोचिए, नेल्सन मंडेला 32 साल जेल में रहे थे, तब जाके ब्लैक लोगों को आजादी मिली अफ्रीका में और गोरों को भागना पड़ा। खुद अमेरिका में मार्टिन लूथर ने एक लंबी लड़ाई लड़ी, उसके बाद वहां ब्लैकों को आजादी मिली। खुद भारत में फूले, पेरियार, अंबेडकर, बाबा साहेब के लोग आज भी लड़ रहे हैं। बराबरी की लड़ाई, समानता की लड़ाई, सम्मान की लड़ाई में एक नस्लें खप जाती हैं। भारत में कई पीढ़ियां खप रही हैं, लेकिन एक फर्क है, अमेरिका में व्हाइट ज्यादा थे, तब भी पूरी दुनिया के व्हाइट लोगों में एक बात है कि वो नैतिकता के बहुत करीब खड़े होते हैं। आज फिलिस्तीन के लिए पूरी दुनिया में धरना प्रदर्शन चल रहा है, अमेरिका में, इंग्लैंड में, यूरोप में, जर्मनी में, फ्रांस में, शायद ही कोई देश हो जहां फिलिस्तीन के समर्थन में रैली, धरना प्रदर्शन नहीं चल रहा है। अभी दुनिया में डिक्टेटरशिप आया नहीं है, राजतंत्र का दौर वो जा चुका है जब राजा अपने आप को गॉड मानता था, जब राजा धर्म के नाम पर और किसी भगवान के नाम पर लोगों को गुलाम बनाता था, तानाशाह होता था। जैसे जैसे दुनिया में इंटरनेट फैला है, कम्युनिकेशन फैला है, दुनिया एक दूसरे के तकलीफों को शेयर कर रहा है, वो खुशियों को भी शेयर कर रहा है, तकलीफों में भी खड़ा हो रहा है। चंद मुट्ठी भर लोग हैं इस दुनिया में जो रेसिस्ट हैं, जो रंग के आधार पर भेदभाव कर रहे हैं, जो धर्म के आधार पर भेदभाव कर रहे हैं, जो भारत में जाति और लिंग के आधार पर भेदभाव कर रहे हैं। ऐसे लोग मुट्ठी भर हैं। और ऐसे लोग जैसे जैसे विज्ञान बढ़ेगा, पढ़ाई लिखाई बढ़ेगी, वैसे वैसे ऐसे लोग का अस्तित्व खत्म हो जाएगा और एक कचरे में डाले जाएंगे। बच जाएगी तो सिर्फ इंसानियत। पहले इससे और ज्यादा अमानवीयता थी, पहले और क्रूरता थी, 2000 सालों में। अब जाके और बेहतर स्थिति हुई है और और होगी। एक दौर था जब इस देश दुनिया में बेहतरीन शासक हुए, सम्राट अशोक जैसे शासक हुए जिन्होंने सिकंदर के देश में दवाइयां पहुंचाई। जिस सिकंदर ने भारत पर हमला की कोशिश की थी वो कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि वो घनानंद का दौर था, मौर्य साम्राज्य का उदय था। सोचिए, मगध का राजा कहां कहां नहीं राज करता था। तो वो दौर था। उसके बाद बीच में एक दौर आया जब इस देश में पेशवा जैसे लोग भी हुए, सिका तो लेकिन अब डेमोक्रेटिक सिस्टम आ रहा है, अब लोग पढ़ लिख रहे हैं और पूरी दुनिया में इंसानियत के प्रति लोग सचेत हो रहे हैं। और सोचिए, पूरी दुनिया में जो अमन पसंद लोग हैं, जो इंसानियत को मानने वाले लोग हैं, जो सचमुच मानवता को ही धर्म मानते हैं, जो इंसानियत को धर्म मानते हैं, जिनका भरोसा है कि हम सब ब्रदरहुड हैं, एक भाई हैं, हम ग्लोबल विलेज हैं, वो सब इजराइल के इस बेंजामिन नेतन्याहू के इस अन्याय के खिलाफ खड़े रहें। और दुनिया भर से आवाजें उठी और अमेरिका अलग था, अमेरिका के बाव, चाहने के बावजूद भी इजराइल अलग थलग पड़ गया। खाड़ी देशों ने एक साथ एकजुटता दिखाई है और फिलिस्तीन इजराइल में साफ हो गया है कि अब इजराइल तहस नहस होगा, बर्बाद होगा, उसकी पूरी पोल पट्टी खुल चुकी है और अब कोई भी इजराइल के साथ खड़ा नहीं है। और इसकी वजह है दुनिया को एक दूसरे से जोड़ रहा है फिलिस्तीन की तकलीफें, फिलिस्तीन का जज्बा, फिलिस्तीन की सच्चाई। हमास और फिलिस्तीन आतंकी नहीं है, निर्दोष लोगों को मारने वाला आतंकी होता है। युद्ध के भी नियम होते हैं, आप स्कूल पर बम नहीं गिराएंगे, अस्पताल पर बम नहीं गिराएंगे, सिविलियन को नहीं मारेंगे। लेकिन ये सारे नियम कानून को बेंजामिन नेतन्याहू ने धत्ता बता दिया। उसे गुरूर था, उसे गुमान था अपने जहाज पर, उसे लगता था कि हम इंसानियत को हरा देंगे। अरे तुम मलबे में तब्दील कर सकते हो, सेना को हरा सकते हो, इंसानियत को नहीं हरा पाओगे। दुनिया में इंसानियत अभी जिंदा है और जब हिटलर नहीं रहा, मुसोलिनी नहीं रहा, तो ये बेंजामिन नेतन्याहू किस खेत की मूली है। और दुनिया भर के अमन पसंद लोगों ने उसको नकारा है। और सोचिए, पहले मुट्ठी भर पत्रकार होते थे जो सही को गलत और गलत को सही कहते थे, जो मुट्ठी भर पूरी दुनिया के जो सो कॉल्ड पत्रकार हैं वो कहते थे कि फिलिस्तीन आतंक का अड्डा है, हमास अड्डा है। लेकिन जैसे जैसे मीडिया का डाइवर्सिटी हो रहा है, कतर जैसे अल जजीरा है, social media है, लोग सच्चाई बयान कर रहे हैं। एक पेड़ से पत्ता गिरता है, वहां से भी रिपोर्ट होती है। social media ने पूरा खेल बदल दिया है, इस मोबाइल ने पूरा खेल बदल दिया है। दुनिया भर में डेमोक्रेसी कब आई? जब औद्योगिक क्रांति आई। पहले लोग राजा के रहमो करम पर जिंदा रहते थे, उनको लगता था कि राजा ही अन्नदाता है, वही खिला रहा है। लेकिन जब औद्योगिक क्रांति आई तो दुनिया को लगा कि नहीं नहीं, पैसा तो कोई भी कमा सकता है, अमीरी को, अमीर कोई भी हो सकता है, राजा कोई। जब एजुकेशन आया है, मॉडर्न एजुकेशन, जब विज्ञान आया, जब इलाज लोगों के होने लगा, पहले लोगों को लगता था कि भगवान की कृपा है, राजा की कृपा है, जिंदगी और मरण। जब विज्ञान आया, औद्योगिक क्रांति आई, जब दवाइयां बनी, जब हेल्थ सिस्टम विकसित हुआ, लोगों को लगा कि नहीं, इंसान इंसान को बचाएगा, और डेमोक्रेसी आ गई। और अब डेमोक्रेसी और मजबूत होगी, इंसानियत और मजबूत होगा, क्योंकि अब सबसे ज्यादा कम्युनिकेशन का टूल आ गया है और अब हर हाथ में कम्युनिकेशन है, जिसको आप मोबाइल कह रहे हैं। और यकीन मानिए, कम से कम दो एक दशक तक तो कंप्यूटर के बाद मोबाइल है। आगे क्या होगा मुझे नहीं पता, विज्ञान और अपने आप को बेहतरीन करता है, शोध करता है, लेकिन ये बात तय है कि अब दुनिया में कहीं भी और कोई भी शख्स गैर बराबरी के आधार पर तो बच नहीं सकता है। अब पोल पट्टी खुलना सबका आसान है, क्योंकि अब कोई किसी मीडिया घराने का मोहताज नहीं है कि टीवी और अखबार के जरिए ही बातें आएंगी। अब किसी के साथ आप अन्याय करेंगे, किसी के साथ अन्याय होगा, चाहे वो कोई देश हो, चाहे कोई शख्स हो। अब हर कोई कटघरे में, हर कोई चेक एंड बैलेंस में है। और इक्कीसवीं सदी विज्ञान की सदी होगी, इक्कीसवीं सदी संचार तकनीक की सदी होगी। और ऐसे इजराइल जैसे मापदंड, बेंजामिन नेतन्याहू जैसे लोग, इजराइल जैसा देश बेनकाब होगा। और दुनिया में जिस पर आरोप लगते रहे वो सब जो सही होगा वो निकल के आएगा। जैसे फिलिस्तीन निकल के आया ना, वो तो आतंक का अड्डा है। सोचिए अफगानिस्तान आज चुनी हुई, अफगानिस्तान एक सरकार चला रहा है, सारे देशों के साथ उसके राजनयिक संबंध है, अमेरिका उसको लेजिटिमाइज कर रहा है। सोचिए लेबनान, हूती, हमास, हिजबुल्ला, ईरान, ये सब सामने आए हैं और इन्होंने दुनिया ने बताया कि किस तरह से इजराइल एक आतंकी देश है और वो इंसानियत का दुश्मन है, उसने निर्दोष लोगों को मारा है और उसने एक स्वतंत्र देश पर कब्जा करने की कोशिश की है। और वो दौर गया जब कोई किसी पर कब्जा करेगा। रूस की हैसियत नहीं कि वो यूक्रेन पर कब्जा कर ले, क्योंकि यूक्रेन के साथ पूरा यूरोप खड़ा है। उसी तरह से फिलिस्तीन, इजराइल की हैसियत नहीं कि फिलिस्तीन को कब्जा कर ले, क्योंकि फिलिस्तीन के साथ भी दुनिया खड़ी है। तो तकनीक ने सारा खेल बदल दिया। आप अगर आप संवेदनशील हैं तो आप समझेंगे। और मैं फिर कह रहा हूं, एजुकेशन, शिक्षा, एजुकेशन, विज्ञान, औद्योगिक क्रांति और उसके बाद अब संचार, ये वो चार चीजें हैं जिसने इंसानियत को और मजबूत किया है और दुनिया को डेमोक्रेटाइज किया है। और चाहे वो डिक्टेटरशिप हो, चाहे वो राजतंत्र हो, चाहे वो कास्ट हायरार्की हो, चाहे रिलीजन की हायरार्की हो, चाहे रेस की हायरार्की हो, सबको खत्म किया है और सब पर सवाल उठा रहा है।
मैं फिर कह रहा हूं, आने वाले समय में दुनिया को और ट्रांसपेरेंट बनाएगा। और भी ऐसे लोग जो अपने आप को सबसे ज्यादा ताकतवर समझते हैं, वो बाजार में खड़े नंगे दिखेंगे। क्योंकि आप एक को चुप करा सकते हैं, दो को चुप करा सकते हैं, पूरी दुनिया की आवाज को चुप नहीं करा सकते हैं और न अब दुनिया में आवाज को रोक सकते हैं। आप एक इंटरनेट डाउन कर सकते हैं एक देश का, दुनिया के सारे देशों का नहीं कर दीजिएगा ना। सच्चाई दुनिया भर में फैल रही है और कम्युनिकेशन मीडिया की वो ताकत है, खासकर सोशल मीडिया की, कि अब दुनिया में अन्याय के खिलाफ लोग एक दिन में खड़ा हो जा रहे हैं। इसलिए किसी भी तरह के गैर बराबरी के अगर आप पक्षधर हैं, चाहे धर्म के नाम पर, चाहे जाति के नाम पर, किसी भी तरह के अन्याय के खिलाफ, अन्याय के साथ हैं आप, जुल्म के साथ हैं और, और, और निर्दोष के खिलाफ है, तो आप सुधर जाइए, क्योंकि आप चेक एंड बैलेंस होगा आपका। अब दुनिया में गैर बराबरी, अन्याय नहीं चलेगा, क्योंकि हर कोई अब अपनी बात में, फिर कह रहा हूं, एजुकेशन, शिक्षा, जैसे जैसे लोग के घर शिक्षा पहुंचेगी वो अपने अधिकारों के प्रति सचेत हो जाएंगे। और मुट्ठी भर जो लोग हैं जो गैर बराबरी को अच्छा मानते हैं, जो धार्मिक आधार पर, जाति के आधार पर, रंग के आधार पर, लिंग के आधार पर गैर बराबरी के पक्षधर हैं, उनका इतिहास बहुत गंदा होगा और वो गटर में डाले जाएंगे। और इजराइल के साथ यही हो रहा है। पचहत्तर सालों से उसका झूठ बेनकाब हो गया, पचहत्तर सालों से उसका बुना हुआ आडंबर, वो जो डंका था वो फट गया। उसकी मजबूत होने का डंका, उसके, उसके, उसके ताकतवर होने का डंका और फिलिस्तीन पर झूठ बोलने का डंका, दुनिया जान गई है कि फिलिस्तीन एक आतंकी देश है जिसने निर्दोषों की हत्या की है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।